हेलो स्टूडेंट्स, आज आप लोगों के बीच में काफ़ी समय के बाद आकर के मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है और फ़ील का कारण जो है आप लोग समझते हैं। और मैं आज अ, उन दोनों स्टूडेंट्स की बात करूँगी जो चयनित हुए हैं परीक्षा में और जो चयनित नहीं भी हुए हैं। तो जैसा कि आपको पहले ही पता था और शुरू से मैं कहते आई हूँ कि ये प्रतियोगी परीक्षा है। ये क्या है? प्रतियोगी परीक्षा है और प्रतियोगी परीक्षा में हमें किसी भी लेवल पे, किसी भी स्तर पे जा करके ये सुनिश्चित करना होगा कि उस स्तर पर्टिकुलर पर यानी कि उस स्थान पर हमारा चयन सुनिश्चित हो भी सकता है और हमारा चयन सुनिश्चित नहीं भी हो सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में यदि चयन होता है तो हमारी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए और यदि चयन नहीं होता है तो हमारी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। तो जैसा कि पुस्तकालय अध्यक्ष भर्ती परीक्षा की यदि हम लोग बात करें तो ऑलमोस्ट तीन साल जो है आप लोगों ने इस परीक्षा के काल को खंडों में जो है वो विभाजित करके और खूब आराम से दो बार एग्जाम दिया, पेपर आउट हुआ, प्रैक्टिस करते रहे करते रहे एंड कोरोना काल में जो है विभिन्न विषम परिस्थितियाँ होते हुए भी जो पेपर कंडक्ट कराया गया उसके बावजूद भी जो स्टूडेंट्स पहुँच करके जो उपस्थित रहे, जिन्होंने पेपर को दिया, जिन्होंने मेहनत की और जो सक्सेसफुल हुए हैं, उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाई आप लोगों को, आपको भी, आपके पूरे परिवार के सदस्यों को, क्योंकि जो बधाई है, बधाई के पात्र या खुशी के पात्र हम केवल एकात्मक रूप से आपको नहीं कह सकते हैं। आपके साथ बहुत सारे लोगों का एफर्ट, बहुत सारे लोगों की सेवाएँ, बहुत सारे लोगों का साथ और कहीं ना कहीं मैं इन चीज़ों को मानती हूँ कि ऑफ कोर्स शुभकामनाएँ आप लोगों के साथ जुड़ी हुई हैं जो आप आज अपने सफलता के पथ पर अग्रसर हो रहे हैं। लेकिन उन्हीं में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनका चयन नहीं हुआ, उन्होंने बहुत मेहनत की, मैं मेहनत को सलाम करती हूँ उनके और मेहनत की, सफलता प्राप्त करने की पूरी कोशिश की, लेकिन फिर भी मैं हमेशा वापस वही बात दोहराऊँगी कि ये एक प्रतियोगी परीक्षा है। अब कारण चाहे जो भी रहा हो, लेकिन यदि हम किसी युद्ध की भी बात करते हैं तो निर्णायक यदि निर्णय की बात करें तो हार और जीत में ही ये चीज़ें जाती हैं। तो जो लोग सेलेक्ट नहीं हुए हैं, अपना मन छोटा ना करें। मुझे पता है मैं ये चीज़ें बोल रही हूँ, हो सकता है आप लोगों को ये फील हो कि मैडम तो क्या फील करेंगी आपकी भावनाओं को। नहीं, ऐसा नहीं है, मैं आपकी भावनाओं को पूरी तरीके से फील करती हूँ। मुझे याद है वो टाइम जब आपका तीन गुना रिजल्ट आया था और मेरे पास बच्चों के इस तरह के कॉल आते थे कि मैम हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, दो साल से हमने अपना सारा काम छोड़ करके इस तैयारी को अपना पूरा समय दिया। उस समय पर भी मैंने आप लोगों को यही राय दी थी कि पूरा छोड़ करके देने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि हमेशा सेकेंड ऑल्टरनेटिव आपको रखना होता है। आप पूरा का पूरा यदि आप अपने आप को झोंक देते हैं तो वापस कोई गारंटी तो है नहीं ना कि सफलता आपको मिल ही जाएगी। तो यदि गारंटी नहीं है तो आप हमेशा जो है वो सेकंड ऑप्शन लेकर के चलें। बच्चों जिनका चयन नहीं हुआ है, आपको आ, मैं ये बता दूं कि आगे आने वाले समय में पुनः वैकेंसी आएगी और मैं आपका साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाली हूँ। जैसे मैं अभी तक आप लोगों को साथ में लेकर के चली हूँ, ठीक उसी तरीके से आगे भी आप लोगों को साथ में लेकर के चलूँगी। और डे बाय डे जैसे आप लोग अपग्रेडेड होते जा रहे हैं, मैं भी काफ़ी अपग्रेडेड होते जा रही हूँ। तो बढ़ चढ़ के ही मैं प्रयास करूँगी कि आप लोगों की जो भी परेशानियाँ हैं, कठिनाइयाँ हैं और जिस भी तरीके से मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ, मैं बिल्कुल करने के लिए तैयार हूँ और मैं करूँगी। क्योंकि अब जो है दो साल के लगातार टेस्ट प्रैक्टिस से आपके इस विषय के नॉलेज जो है मेरे पास भी काफ़ी कुछ आ चुकी है। पहले तो ऐसा लग रहा था कि चीज़ें हवा में चल रही हैं, कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट संकलन यही सब चल रहा है, बट काफ़ी कुछ नॉलेज मेरे पास भी आ चुकी है। तो जो बच्चे सिलेक्ट नहीं हुए हैं बट्टे, आप लोगों को अपना मन छोटा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आगे की भर्तियों के लिए प्रयासरत रहेंगे और प्रयास जो है आप यही कीजिए कि आप इस एग्ज़ाम के साथ साथ कोई और एग्ज़ाम जो आपके लिए जो है भलीभूत, मतलब आपके इस विषय से संबंधित यदि आप जाना चाहें तो यदि विषय में ही आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप प्रयास करें कि आप बीलिप यदि हैं तो एमलिप करने का की कोशिश करें, आप नेट जेआरएफ का प्रयास करें, नेट जेआरएफ में जाने की कोशिश करें, केवीएस एनवीएस में जाने की कोशिश करें, डीएसएसबी में जाने की कोशिश करें। और यदि आपको लगता है कि ये विषय केवल आपके थर्ड ग्रेड तक ही सीमित रखना है आपको, तो ऐसे सिचुएशन में इस विषय के अलावा या इस वैकेंसी के अलावा जो भी सराउंडिंग वैकेंसी आपको दिखती है, जो आपके क्वालिफिकेशन को मैच करती है, जो आपकी तैयारी के लेवल को मैच करती है, आप उस तरीके की तैयारियों में ध्यान दीजिए। और पहले भी मैं आपके साथ थी, ना सिर्फ लाइब्रेरी अपितु जहां तक मेरी हेल्प आपके लिए बन सकती है वहां तक आपको जो भी गाइडेंस की ज़रूरत है, मैं कभी भी पीछे नहीं हटी और आज भी पीछे हटने वाली नहीं हूँ। तो आप ये चीज़ें ध्यान रखिए। जिनका चयन हो गया है बहुत बहुत बधाई उनको। और मुझे ताज्जुब हो रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग यूट्यूब चैनल पे देख रहे होंगे, यूट्यूब पे फॉलो करने वाले स्टूडेंट्स इतने अधिक हैं और एप्लीकेशन पे जिन बच्चों ने टेस्ट दिए हैं, और मुझे लगता है जो आपके छः सौ चालीस समथिंग पचास जो भी रिजल्ट आप लोगों का आया है, यदि मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप की बात करूं तो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट की बात करूं तो किसी ना किसी तरीके से ये जो साढ़े छः सौ के करीब स्टूडेंट्स है वो मुझसे तो जुड़े ही रहे, भले वो चाहे रेगुलर क्लासरूम में हो, जो रेगुलर क्लासरूम में नहीं थे वो टेस्ट सीरीज में जुड़े थे, जो टेस्ट सीरीज में नहीं थे वो यूट्यूब पे मुझे फॉलो कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप लोगों का जुड़ाव, जो चयनित विद्यार्थी हैं उनका जुड़ाव भी मेरे साथ बना है, और जो नहीं चयनित हुए आपको मन छोटा करने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कल से आपको खाना अच्छा न लग रहा हो, लेकिन खाना जो है वो खाना पड़ेगा, क्योंकि एक इस वैकेंसी के भरोसे आपने जीवन अपना आरंभ नहीं किया था। आपका जो जीवन चक्र है, जीवन चक्र अभी तो आरंभ हुआ है बच्चों, अभी तो चुनौती आई ही कितनी है, अभी तो ये आपके चुनौतियों का स्टार्टिंग पॉइंट है। आगे लाइफ में कितनी चुनौतियां आनी है इसको आप नहीं देख पा रहे हैं या नहीं देख सकते हैं। तो ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है, इस चुनौती को आपने स्वीकारा, ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। आपने हिम्मत करके ये एग्जाम दिया, तैयारी अपने पूरे आपने अपने ऊपर विश्वास रखा, अपना 100% एफर्ट दिया, आप अपने एफर्ट से संतुष्ट होइए। मैं आज आपको एक बात कहना चाहती हूँ, जब भी हम कोई परीक्षा देते हैं, यदि हम प्रतियोगी परीक्षा की बात करें, प्रतियोगी परीक्षा, जब हम प्रतियोगी परीक्षा की बात करते हैं तो यहाँ दो ही ऑप्शन जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। क्या ऑप्शन देखने को मिलते हैं? एक होता है पास और दूसरा होता है फेल। ये दो ही ऑप्शन जो है आपके पास होते हैं, एक होता है पास और दूसरा क्या होता है फेल। यदि पास होते हो तो कहीं कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं होती है, आपको किसी को बताने की जरूरत नहीं होती कि ऐसा क्या काम किया था आपने, या ऐसे कौन से नए नए एफर्ट डाले थे, ऐसे कौन सी चीज़ों को आपने रटा था, पढ़ा था, याद किया था, परीक्षा हॉल में क्या किया था, आपसे कोई पूछने नहीं आएगा। यदि आप पास होते हैं तो आपसे कोई भी जो है कुछ भी पूछने नहीं आएगा। लेकिन यदि यहीं पे आप क्या होते हैं, फेल हो जाते हैं, तो फेल होने के डिफरेंट डिफरेंट रीजंस यानी कि अलग-अलग कारण जो है आपके सामने आते हैं। आप यदि अपने आप को सेटिस्फाई करते हैं तो उन कारणों को क्या करते हैं, आप आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। ये जो कारण थे या रीजन थे, आप क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, और जब आप फेल हो जाते हैं तो इन कारणों को आइडेंटिफाई करके इनमें सुधार लाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। और जब इनमें सुधार लाते हैं तो इन सुधारों के पश्चात आप आगे पुनः जो है प्रतियोगी परीक्षा के लिए अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड होकर के, यानी कि आप स्व मूल्यांकित होकर के, स्व प्रेरित होकर के जो है उसी दिशा में क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। लेकिन यदि इतने सारे रीजन हैं, आप आइडेंटिफाई कर रहे हैं, आपके जानने वाले लोग आइडेंटिफाई कर रहे हैं, और इन रीजंस में, इन कारणों में यदि आप उलझे ही रह जाते हैं कि मुझे तो समय नहीं मिला, मुझे तो बस नहीं मिली, मेरा तो सेंटर पे मैं नहीं पहुंच पाया, एडमिट कार्ड मेरा नहीं निकल पाया, मैंने परीक्षा दे दी, मैं पास नहीं हो पाया, कट ऑफ इतनी हाई गई, ये गई, वो गई, अरे फला ढिमका जो भी हुआ बच्चों, जो भी हुआ, मैं तो ये कहती हूँ कि ठीक है, पेपर एक बार आप कह रहे थे बिक गया था, बिक भी गया, मानती हूँ, जो भी हुआ, लेकिन कुछ भी हुआ आपका सिलेक्शन तो नहीं हुआ, आपका सिलेक्शन तो नहीं हुआ। तो नहीं हुआ कि स्थिति में ये जो कारण है, इन कारणों को आइडेंटिफाई करके कहाँ क्या कमी रह गई थी, उस कमी को दूर करते हुए यदि इसी दिशा में आपको आगे बढ़ना है तो आप आगे बढ़ें। और एक चीज़ और मैं आपको जो है वो बताती हूँ, आपको ये चीज़ कोई नहीं बताएगा, एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, एक शब्द होता है अहम ब्रह्मास्मि। बहुत ही शानदार शब्द है और ये शब्द शायद कोई यूज़ नहीं करता हो, शायद आपके जहन में कभी आया ना हो या कभी किसी ने बताया ना हो, तो ये मैं आपको बता रही हूँ। अहम ब्रह्मास्मि यानी कि मैं स्वयं ब्रह्म हूँ। ठीक है, अहम ब्रह्मास्मि यानी कि मैं स्वयं ब्रह्म हूँ। मुझे अपने आप पे सबसे पहले भरोसा होना चाहिए। क्या हूं मैं? अहम ब्रह्मास्मि यानी कि मैं स्वयं ब्रह्म हूं। यदि मुझे मेरे ऊपर भरोसा होता है, यदि मैं कर्तव्यनिष्ठ हूं, यदि मैं समय की पाबंद हूं और यदि मैं कार्य क्षमता अपने पास रखती हूं, तो मैं स्वयं में जो है वो एक ब्रह्म हूं और मुझे अपने कार्यों को पूर्ण करने में और उन कार्यों को पूर्ण करके आत्मसंतुष्टि प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता है। हाँ, मैं अपना कर्म ही कर सकती हूँ, मैं अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट ही दे सकती हूँ, इसके अलावा मैं कुछ नहीं कर सकती। फल चाहे जो भी आए, रिजल्ट चाहे जो भी आए, यदि मैं अपना हंड्रेड परसेंट देती हूँ तो मैं हमेशा क्या करूंगी, अपने आप से स्वप्रेरित रहूंगी, सेल्फ मोटिवेटेड रहूंगी। आप मेरा ही एग्जाम्पल लीजिए ना, आप मुझे ही देखिए, आप मुझे ही देखिए, मैं आपके लिए बहुत बड़ा एक मोटिवेशनल बिंदु हूँ। ना विषय की मुझे पहचान थी, ना मैं विषय को जानती थी, ना इस विषय में मुझे आप लोगों को ये सब चीजें करानी चाहिए थी। एक सिंपल सा कोचिंग सेंटर ही तो चला रही थी ना मैं, लेकिन मैं कहाँ तक निकल गई आप लोगों के साथ, ये आप लोगों को भी पता है। मैंने तो ये कभी नहीं देखा कि रिजल्ट क्या आएगा, परिणाम क्या आएगा। ऑल्दो आज भी रिजल्ट आने के बाद भी इतने सारे बच्चे सेलेक्ट हो गए, लेकिन कितने बच्चों ने मुझे कॉल करके बताया, ये केवल मैं जानती हूँ। ठीक है, और मैं वेट कर रही हूँ, मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट्स का पता है कि उनका सिलेक्शन हो चुका है, लेकिन फिर भी मैं इंतजार कर रही हूँ कि वो मुझे कॉल करके बोलें, तब मैं एक बार समझूं कि हाँ उनका सिलेक्शन हो गया है। तो चाहूँ तो मैं इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, मैं किसी का भी नाम अनाउंस कर दूँ, कुछ भी कर लूँ, लेकिन मैं खुद चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स चला करके इस चीज़ की वैल्यू करें, वो मुझे बताएं, मुझे अच्छा लगेगा। तो ये क्या है, ये मैंने इसी जो है ये थिंकिंग होती है, और इस थिंकिंग पे जब हम लोग आगे बढ़ते हैं ना, तो हमारी जो चुनौतियां होती हैं, उन चुनौतियों को पार करने में या उन चुनौतियों से टकराने में हम कहीं कोई घबराहट नहीं होती है। तो आ, मुझे जो है एक वीडियो आपके लिए बनाना था, मैं लाइव आने का प्रयास कर रही थी, कल रात से मैं सोच रही थी कि मैं किस टाइम आप लोगों के पास लाइव आऊं, लेकिन लाइव का शेड्यूल मेरा नहीं बैठ पाया आज। तो मैंने सोचा एक वीडियो कम से कम वीडियो के माध्यम से जो मेरी भावनाएं हैं, जो चयनित विद्यार्थी हैं मेरे उनके प्रति और जो नहीं चयनित हुए उनके प्रति कम से कम मैं उनको थोड़ा बहुत व्यक्त कर लूँ। आगे अब वापस से जो है इस फील्ड में आपके इस विषय के अंदर मेरी सक्रियता पुनः जो है वो क्रियाशील हो जाएगी और मैं आगे से आगे जिस तरीके से आप लोगों को मोटिवेट करते आई हूँ, जिस तरीके से आपको इस विषय में हेल्प करते आई हूँ, मुझसे जैसे जो भी होगा आगे हम लोग उसी फ्लो में जो है कंटिन्यू करेंगे। तो जिनका सिलेक्शन हो गया है एक बार पुनः बधाई, आपके परिवार के सभी सदस्यों को इनफैक्ट मेरी तरफ से शुभकामनाएं। आप अपने पेरेंट्स को जरूर प्रेषित करें कि मैम ने शुभकामनाएं दी हैं। जिनका चयन नहीं हुआ है उन बच्चों के लिए आ, मैं हमेशा पहले भी आपके साथ थी और आज भी आपके साथ हूँ और कल भी आवश्यकता पड़ेगी तो मुझसे जिस तरीके से आप हेल्प का एक्सपेक्टेशन करते हैं मैं उस तरीके से आप लोगों को गाइडेंस के लिए, आपकी हेल्प के लिए, आपके लिए किसी भी तरीके का कोई मोटिवेशनल यदि पहलू है, आपको किसी भी तरीके का मैटर यदि से रिलेटेड कोई बात है, टेस्ट से रिलेटेड कोई बात है, क्लासेस से कोई रिलेटेड बात है, आप ज़रूर मुझसे डिस्कस कीजिए। मैं कुछ न कुछ आप लोगों को सहायता ज़रूर करूँगी और हमेशा आपके साथ हूँ। बस इन्हीं शब्दों के साथ आ, मैं आ, बस चाहती हूँ कि आप ऐसे जैसे आपका जुड़ाव मेरे साथ बना हुआ है वैसे ही आपका बना रहे, मैं भी आपके साथ ऐसी जुड़ी हुई रहूंगी। So thank you so much.